क्या इजराइल परमाणु बम चलाएगा? अचानक से ये बात क्यों कही जा रही है? इजराइल के तरफ से उनके बड़े अधिकारी ने ऐसा क्या कहा है? जियोपॉलिटिक्स में बहुत सारी चीजें चल रही है, जहां एक तरफ ये सब कुछ चल रहा है तो वहीं दूसरी तरफ जापान के सपनों में पानी फेर दिया है ऑस्ट्रेलिया ने। जानेंगे AUKUS से लेकर ऐसी क्या खबर आई है। तो वहीं दूसरी तरफ भारत की इकोनॉमी में अभी फिर से भारत ने अमेरिकी डिजिटल कंपनियों पर भी लिया है एक्शन। जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है, हमेशा की तरह cisnewsnetwork के इस एपिसोड में जानने को मिलेगा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। क्या हुआ, स्क्रीन पर एक ट्वीट देख रहे हैं आप, ये ईरान के तरफ से किया गया है। यूएन में ईरान ने एक स्पीच दी थी और इस स्पीच में ईरान ने यह कहा था कि इजराइल और हमास के बीच का संघर्ष मिडिल ईस्ट के बाकी हिस्सों में फैल सकता है। लेबनान के हिजबुल्लाह ने हाल ही में धमकी दी थी कि वो अंतिम सांस तक इजराइल से लड़ने को तैयार है। इस बात की आशंका जताई जा रही है कि इजराइल हमास की तरह हिजबुल्लाह पर भी हमला कर सकता है। हिजबुल्लाह को ईरान से समर्थन मिलता है। इस बीच ईरान ने खुले तौर पर इजराइल को चेतावनी दे दी कि अगर वो लेबनान में हिजबुल्लाह के खिलाफ जमीनी सैन्य अभियान शुरू करता है तो ये विनाशकारी युद्ध करेगा। यूएन में ईरान के मिशन ने एक्स पर इससे जुड़ा पोस्ट भी लिखा। उसने कहा कि यद्यपि ईरान लेबनान पर हमले करने के इरादे के बारे में जायोनी शासन यानी कि इजराइल के प्रचार को एक मनोवैज्ञानिक युद्ध मानता है, लेकिन अगर इसे पूर्ण सैन्य आक्रमण में शुरू किया गया तो ये एक विनाशकारी कदम होगा। सभी प्रतिरोध मोर्चे इसमें हिस्सा लेंगे, सभी विकल्प खुले होंगे। इसका मतलब साफ है कि ईरान अपने ट्वीट में साफ-साफ कह रहा है कि अगर इजराइल ने लेबनान पर हमला किया तो वो युद्ध करेगा, भले ही युद्ध उसके प्रॉक्सी के जरिए ही क्यों ना लड़ा जाए। अब इसी चीज को लेकर एक बहुत बड़ी बात कर दी है इजराइल ने, और अगर ये सच है, जिसको उम्मीदन माना जाता है कि ये सच ही है, तो ये बहुत विनाशकारी सच है। इजराइल के एक वरिष्ठ अधिकारी ने दावा किया है, स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं, कि इजरायली सेना के पास ऐसे हथियार हैं जो कयामत ढा सकते हैं। इजरायली अधिकारियों ने यह भी कहा कि ईरान ही नहीं बल्कि मध्य पूर्व के दूसरे देश भी उनके खिलाफ आ जाएं तो इजरायली सेना उन्हें बर्बाद कर देगी। Israel aerospace industry workers council के चेयरमैन यायर काट्ज ने शनिवार को कहा कि इजराइल के पास एक ऐसा हथियार है जो ईरान का मुकाबला कर सकता है। एक कार्यक्रम में काट्ज ने कहा कि अगर हमें लगता है कि अस्तित्व का खतरा है और ईरान, यमन, सीरिया और मध्य पूर्व के सभी देश हमारे खिलाफ जंग का फैसला लेते हैं तो हमारे पास कयामत ढाने वाले हथियार मौजूद हैं। काट्ज ने खुलासा किया कि अमेरिका, ब्रिटेन और जर्मनी खुफिया जानकारी के साथ इजराइल को मदद करते हैं, बताते हैं कि कहां पर ऐसी चाल चली जा रही है जो यहूदी देश को खतरे में डाल सकती है। अप्रैल में हुए ईरान के हमले के बारे में उन्होंने कहा कि हमारे इंजीनियरों और कर्मचारियों ने कई हफ्तों तक इस परिस्थिति से निपटने के लिए तैयारी की थी। इसी का नतीजा है कि जब शनिवार को हमें बताया गया कि ईरान ने हमला किया तो हमारे कर्मचारियों का एक बड़ा हिस्सा बिना किसी डर के सोने गया था। यह हमारी उपलब्धि है कि अगली सुबह एकदम सामान्य थी। ये बात इन्होंने जो कही ये गलत नहीं कही, क्योंकि सैकड़ों की संख्या में ड्रोन और मिसाइलें दागी गई थी। इसके बावजूद अगर इनके कुछ अधिकारी शांति से सो रहे थे तो इसका मतलब है कि उन्हें विश्वास था कि कुछ भी नहीं होगा। इन्होंने आगे कहा कि जब सुबह तीन बजे ईरान के इस अभूतपूर्व हमले को विफल करने के बाद एरोस्पेस के सीईओ ने जो कहा, मैं उसे नहीं भूलने वाला हूँ। उन्होंने कहा कि मैं तो इस रात का इंत, इंतजार तीस सालों से कर रहा था, तीस सालों से काम कर रहा हूँ कि अगर ऐसा हमला होता है तो हम इजराइल को कैसे बचा सकते हैं, और यही चीज हमने करके दिखा दिया। हालांकि ये बात तो सत्य है कि इजराइल के पास टेक्नोलॉजी बहुत अच्छी है और इजराइल के टेक्नोलॉजी का हर कोई दीवाना है। वहीं बात करें इस वक्त क्या चल रहा है, तो इस वक्त कोई संघर्ष विराम वगैरह दूर दूर तक नहीं दिख रहा है। ऊपर से ये जरूर दिख रहा है, स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए कि अमेरिका ने इजराइल को हजारों दो हजार पाउंड वाले बम भेजे हैं अक्टूबर सात के बाद से लेकर अब तक। दूसरी तरफ गलती से एक इजरायली का कार फिलिस्तीनी एरिया में घुस गया है, जिसके बाद इस कार में आग लगा दी गई। ये वीडियो भी बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पे चल रही है। मतलब साफ है, दोनों की लड़ाई आगे कब कहां बढ़ जाए ये कहना मुश्किल है। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ चल रहा है तो वहीं दूसरी तरफ स्क्रीन पर एक वीडियो देख रहे हैं। दरअसल ये कार्टून है, इस कार्टून को ग्लोबल टाइम्स ने छापा था और इसने कहा था कि देखो बीच में ये अमेरिका है, अमेरिका ऑस्ट्रेलिया को AUKUS में लेकर आया, यूके को AUKUS में लेकर आया और इन्होंने एक गठबंधन बना ली, चलो चाइना के खिलाफ हम देखते हैं हमारे पास क्या टेक्नोलॉजी है, खास टेक्नोलॉजी। और यहाँ पर कहा गया कि जो वीपन है, जो हथियार है, वो हथियार पृथ्वी के लिए खतरनाक हो सकते हैं। दरअसल इस कार्टून में किसकी बात हो रही है तो आपको बता दूं, आपको याद होगा अमेरिका ने AUKUS की संरचना की थी और इसके तहत इन देशों को साथ लेकर आए थे, ऑस्ट्रेलिया को, यूके को और यूएस। इन देशों ने ये तय किया था कि सबसे बेहतरीन टेक्नोलॉजी, न्यूक्लियर सबमरीन की टेक्नोलॉजी हम एक दूसरे के साथ शेयर करेंगे। और ये भी माना गया कि ये बेहद खास संगठन होगा, जो टेक्नोलॉजी होगी उसको बहुत ही सावधानी पूर्वक रखा जाएगा। फिर कुछ दिनों बाद ये बात होने लगी कि इसे बड़ा किया जाएगा, इसे बढ़ाया जाएगा। जब AUKUS का निर्माण हुआ था तब चाइना ने भारत का भी मजाक बनाया था कि देखो भारत के साथ ये क्वाड क्वाड खेल रहे हैं, लेकिन AUKUS जहां पर बहुत ही खास टेक्नोलॉजी देने की बात थी वहां भारत को दूर से ही टरका दिया। अब बात आई कि जापान भी इसमें शामिल होगा, और जापान क्यों शामिल होना चाहता था? जापान इसलिए शामिल होना चाहता था क्योंकि उसे भी न्यूक्लियर सबमरीन और खास करके अच्छी टेक्नोलॉजी चाहिए थी। और चूंकि AUKUS बनाया ही गया था चाइना से मुकाबला करने के लिए, 2021 में बनाया गया था, पर अचानक से ऑस्ट्रेलिया ने यहाँ टांग अड़ा दी है। ऑस्ट्रेलिया ने बोला कि नहीं जी, हम ऐसा नहीं कर सकते हैं, जापान को इस संगठन में हम शामिल नहीं कर सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया ने कहा कि मुझे नहीं लगता है कांग्रेस यानी कि अमेरिकी संसद AUKUS के विस्तार के लिए मानेगी, लेकिन AUKUS भागीदार निश्चित रूप से संपर्क कर सकते हैं। अब इनका कहना है कि देखो कुछ मदद करना हुआ मदद कर देंगे, सहयोग कर देंगे, लेकिन इसका विस्तार मत करो। हालांकि ये कहा जा रहा है कि जापान को अगर हम कोई संवेदनशील टेक्नोलॉजी शेयर करते हैं तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो लीक हो जाएंगे। साइबर सुरक्षा, सूचना सुरक्षा ये इस वक्त बहुत मजबूत नहीं है जापान। वैसे कारण जो भी हो, लेकिन AUKUS में दिख, दिख रहा है कि ये जापान को भी नहीं शामिल करने वाले हैं। तो लगता है अमेरिका पुराने वाले जापान को याद करके डर रहा है कि कहीं ये हमसे भी आगे न निकल जाए। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं मोदी 3.0 में बात हो रही है भारत के इकोनॉमी को लेकर। तो यहां पर एफएसआर की एक रिपोर्ट है जो कह रही है कि भारत की इकोनॉमी एकदम बढ़िया है और दुनिया की इकोनॉमी भले रिस्क पे है, लेकिन भारत का सिस्टम वैसे ही चलेगा। वहीं टीम लीज वाइस चेयरमैन कहते हैं कि चाइना की तरह बनने की जरूरत नहीं है, फिर भी भारत चाइना से ज़्यादा इकोनॉमिक सक्सेस हासिल करेगा। मतलब कम्युनिस्ट शासन लाने की ज़रूरत नहीं है, तानाशाही नहीं, फिर भी भारत बन जाएगा। वहीं ये कहा जा रहा है कि भारत ने सबसे पहला एग्जाम्पल दिया है कि डिजिटल टैक्स जो मार्च में ही ख़त्म हो रहा था अमेरिका के साथ, स्क्रीन पर देख सकते हैं, इसे 30 जून तक के लिए बढ़ा दिया है। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।